आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, so now we have question that an electrolytic cell is constructed for preparing hydrogen. For an average current of 1 ampere in the circuit, the time required produced 450 ml of hydrogen at NTP is approximately. तो यहाँ पर हमें इस सेल के लिए जो टाइम रिक्वायरमेंट्स है वो हमें निकालनी है। हमें करंट्स की वैल्यू दे रखी है और हमें कितना hydrogen प्रोड्यूस हुआ है वो हमें दे रखा है। ओके, तो यहाँ पे हमें पता है, यहाँ पे हमें दिया है NTP। ओके, और हमने जो hydrogen प्रोड्यूस रिक्वायर्ड है वो फोर फोर फिफ्टी एम एल है। तो क्योंकि हम जानते हैं कि जब हम NTP पे बात कर रहे हैं दैट मीन्स हम बात कर रहे हैं two two four double zero M L के लिए, तो two two double zero four M L of hydrogen gas, इसके अंदर नंबर ऑफ मोल्स कितने होते हैं, वन मोल्स। ओके, इतने एम एल का जब वॉल्यूम होता है उसमें नंबर ऑफ मोल्स कितने होते हैं, वन मोल। पर हमारे पास कितना है, 450 एम एल। तो हम 450 एम एल एस टू के लिए नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करें तो वो कितना आएगा, one divided by two two four double zero, ये एक मोल के लिए मतलब एक एम एल के लिए। अब हमें कितना निकालना है, 450, तो 450 का मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ से जो हमें नंबर ऑफ मोल मिलेगा वो कितना आएगा, 0.02 मोल। ओके, तो इतने मोल्स हमें रिक्वायरमेंट होगी इस रिएक्शन के लिए, राइट। अब हम रिएक्शन देखते हैं, रिएक्शन किस तरीके से होगी, two H plus ions plus two electron और हमें एस टू मिलेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें वन मोल एस टू के लिए जो इलेक्ट्रॉन्स है वो कितने हैं, टू इलेक्ट्रॉन्स रिक्वायरमेंट है। ओके, दैट मीन्स अगर हम चार्ज की बात करें, टोटल चार्ज, तो हमारे पास टोटल चार्ज कितना आएगा, charge required for 0.02 mole S two, वो कितना होगा, two into nine six five double zero into zero point zero two. Okay, ये तो हमारा वन मोल के लिए, और ये क्योंकि हमें zero point zero two moles के लिए निकालना है तो ये सब कूलाम्स में। ओके, तो यहाँ से हमें जो चार्ज मिलेगा वो कितना होगा, three eight six zero coulomb. Okay, सो, अभी हमारे पास चार्ज है और हमें इलेक्ट्रिसिटी मीन्स करंट की वैल्यू हमें दे रखी है आई इक्वल्स टू दे रखा है 1 ampere. Okay, I equals to 1 ampere दे रखा है, हमें चार्ज मिल गया। तो अभी हम टाइम निकाल सकते हैं। तो T is equals to क्या होता है, T equals to Q upon I। Okay, so यहाँ से हम कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा, डिवाइडेड बाई 1, और ये जो हमारा आएगा वो आएगा आपका 1.07 आवर्स लगभग। ओके, सो देखते हैं which one is the right answer. So right answer is around 1 hour, क्योंकि अब अगर हम इसको राउंड ऑफ करेंगे तो ये कितना आएगा, around 1 hour. Okay, so right answer कितना होगा, 1 आवर, क्योंकि हमें अप्रोक्सीमेटली पूछा है तो right answer is 1 hour. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।